अस्सलाम वालेकुम गाइस, अक्सर आपने देखा होगा कि बैट आपका स्टक हो जाता है अक्सर आप शॉट खेलते हुए। उसका क्या मतलब होता है कि आपने बैट को ग्रिप सही नहीं किया हुआ। तो आज हम बात करेंगे how to grip a cricket bat properly. Grip के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है कि how to hold the bat, वो एक डिफरेंट चीज़ है, ठीक है, लेकिन gripping the bat is a different thing. यानी वो होगा कि how to pick the bat, hold the bat for different shots. लेकिन आज की जो वीडियो वो है इसके ऊपर how to grip, gripping is different. यानी आपका top hand, bottom hand, top hand कैसे होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, लूज होना चाहिए, कट शॉट पे क्या होना चाहिए, ड्राइव पर क्या होना चाहिए, पुल शॉट पे क्या होना चाहिए, ये सारी आज हम डिस्कस करेंगे। रोज़ा लगे राजा जी बहु रामी दिल करना पिया खा जाओ सारा कुछ। रमज़ान मुबारक सबको भाइयों, सबको मुबारक, ठीक है। तो इंशाल्लाह वीडियोस का सिलसिला जारी रहेगा। पीएसएल भी मुक गया और भाई आपका हाजिर अगेन हो गया, तो इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो बहरहाल स्टार्ट करते हैं। अगेन बल्ले पता ही है, मैंने बताया होता है कि ये बैट्स, अच्छा बैट्स का आपको बता दूँ, ये सारे के सारे जो लाइन लगी पंजाह पंजाह हज़ार रुपये के बैट ने, ठीक हो गया, फिफ्टी थाउजेंड। बार बार पूछते हो कि क्या प्राइस है, पचास पचास हज़ार रुपये के सारे बल्ले हैं, टॉप क्वालिटी बैट्स हैं। How to grip a bat. अच्छा मैं आपको बताऊँ कि आपका जो बॉटम, इसको कहेंगे जो आपका टॉप हैंड है ना, अगर राइट हैंड बैट्समैन है तो आपका ये टॉप हैंड होगा, ओके। जो खब्बा बाजू है ना, खब्बा, ये आपका टॉप हैंड होगा जिससे आप ऊपर वाला हिस्सा पकड़ते हैं, और नीचे वाला जो होगा ये होता है बॉटम हैंड, ओके हो गया। इसी तरह खब्बा बैट्समैन है तो उसका जो राइट हैंड होगा वो होगा टॉप हैंड और ये नीचे वाला होगा बॉटम हैंड। पहले ये चीज़ें क्लैरिफाई कर दी, ओके। उसके बाद इसमें डिफरेंट होती है, टॉप हैंड हमेशा स्ट्रॉन्ग ही रहेगा, ये मैंने लगाई हुई है top hand grip, strong grip, यानी आपका ये जो अपर हैंड है ना ये हमेशा स्ट्रॉन्ग रहेगा और प्रॉपर रहेगा, प्रॉपर जिसे कहते हैं ना प्रॉपर, यानी पक्की पक्की ग्रिप होगी, पिंडी ग्रिप होगी, ठीक हो गया। Bottom hand, bottom hand depend करता है डिफरेंट शॉटों के ऊपर। किसी शॉट में आपका बॉटम हैंड स्ट्रॉन्ग होगा, किसी शॉट में आपका जो ये बॉटम हैंड है ये स्ट्रॉन्ग होगा, किसी में मीडियम होगा, लूज होगा, ठीक हो गया। तो स्टार्ट करते हैं third man shot, cut shot, back foot punch, front foot drive, straight drive, mid wicket shot, pull और हुक शॉट, सिंगल के लिए क्या होना चाहिए और डिफेंस के लिए क्या होना चाहिए। स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह। अच्छा टॉप हैंड स्ट्रॉन्ग थ्रू आउट, लेकिन अब इसमें हम एक और चीज़ डिस्कस करेंगे कि डोमिनेंट कौन सा हैंड है एक शॉट में। अब थर्ड मैन है, अब थर्ड मैन में आप प्लेस करते हैं तो आपका अगर तो ये पूरी ग्रिप रखोगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, इसमें आपका टॉप हैंड हमेशा स्ट्रॉन्ग रहेगा, क्योंकि आप टॉप हैंड स्ट्रॉन्ग रखोगे तो फिर ही आप ये जो है ना बॉटम हैंड से इसको मैनिपुलेट कर सकते हो गैप में। यानी अगर उसने थर्ड मैन थोड़ा अंदर रखा है तो आप थोड़ा सा बाहर रखोगे, बाहर शॉट मारोगे, अगर बहुत अंदर रखा है तो आपका एंगल, बैट का एंगल डिफरेंट होगा। वो कैसे डिफरेंट होता है, आपके टॉप हैंड पे पकड़ने पे और आपका ये रोटेशन होती है बैट की, इससे आपने पकड़ा टॉप हैंड से और बैक हैंड से जो आपने उसको डायरेक्शन देनी है खाली, ये डायरेक्शन के लिए। तो जब डायरेक्शन देनी हो तो पूरी ग्रिप आपने हार्ड तो पकड़नी नहीं, फिर लूज़ रखनी है हल्की सी, ठीक हो गया। हल्की सी लूज़ रखेंगे जिस तरह मैंने लिखा हुआ है। थर्ड मैन की शॉट में आपकी थर्ड मैन की बॉटम हैंड की ग्रिप ये लूज़ होगी, अगर आप कोई शॉट इधर खेलते हैं लूज शॉट खेलेंगे ये इससे, ठीक हो गया, क्योंकि आपने टैप करना है, टैप करना है क्योंकि बॉल की पेस आ रही है तो आपने टैप करना है। कट शॉट स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, टॉप आपने। अब एक और चीज़ आपको चेक करने के लिए बताता हूँ, अगर आप खाली एक हाथ से बैट पकड़े ना तो आप वो वाले एरिया में शॉट खेलें कि आप टॉप हैंड से सही शॉट खेल रहे हैं या बॉटम हैंड से सही शॉट खेल रहे हैं, ठीक है, जिससे आपका शॉट सही लगेगा, तेज़ लगेगा। अगर आपने ऐसे खेला है इससे आपका तेज़ या दूर शॉट लग रहा है, इसका मतलब आपका ये वो वाला हाथ डोमिनेंट है। अगर आप टॉप हैंड से कोई शॉट खेल रहे हैं और अच्छा लग रहा है कंपेयर टू बॉटम हैंड, तो इसका मतलब आपका वो वाला स्ट्रॉन्ग शॉट है। अब कट शॉट है, कट शॉट में दोनों आपके जो है ना ये हैंड डोमिनेंट होने चाहिए। ये अब आया कट शॉट खेला, कट शॉट ये ठीक हो गया। अब कट शॉट में क्या है, अगर आप सिंगल हैंड से खेलेंगे तो आपके तेज़ प्रेस जाएगा, इससे हल्का प्रेस जा रहा है, ठीक है, लेकिन इससे आपका प्रेस तेज़ जा रहा है। इसका मतलब ये है क्योंकि आपने चपेट मारनी है, उतनी थल्लू तेरी ऐसे तफा मारना पूरा, ठीक है। ये आए, ठीक है, ये मारा, ये कट शॉट, ठीक है। अब इसमें आपका बॉटम हैंड जो है ना वो ज़्यादा यूज़ होगा क्योंकि आपने डायरेक्शन देनी है उसको, आप आपका ये स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक हो गया। और इसमें फोर फिंगर्स का मतलब ये होता है कि पूरी पांच नहीं पकड़नी, थोड़ी सी ये लूज़ रखते हैं, जो चीची वाली उंगली है ना, आखिर वाली चीची वाली, जिसे कहते हैं साजी मैं जरा हो गया, ठीक है। ये चार उंगलियां आपकी होनी चाहिए, ये आखिर वाली थोड़ी सी लूज़ रखनी होती है इन केस अगर आपको थोड़ी डायरेक्शन। अगेन याद रखना, ये आपकी चार उंगलियां ना इसलिए रखते हैं, तीन उंगलियां चार उंगलियां इसलिए रखते हैं तो आप ताकि आप गैप में डायरेक्शन दे सकें। रिस्टी प्लेयर होते हैं ना, ये रिस्ट जो यूज़ करते हैं वो पूरे बैट नहीं रखते, पूरी पांच उंगलियां नहीं रखते, वो खाली रिस्ट से ऐसे करते हैं। रिस्ट में अगर आप पाँच की पाँच रखोगे ना फिर थोड़ा सा थोड़ा सा मुश्किल होता है आपका जो है ना ये बैट स्ट्रक हो जाता है। फिर आते हैं बैक फुट पंच में। बैक फुट पंच में आपका जो टॉप हैंड है ये स्ट्रॉन्ग होना मस्ट है, क्योंकि अगर आप मैं सिंगल हैंड से बैट पकड़ता हूँ ये शॉट मारूंगा तो ये ठीक लगेगा, लेकिन बॉटम हैंड से मेरा ये फंस जाएगा, ठीक है, इससे सही शॉट नहीं लग सकता। इसका मतलब क्या है कि bottom hand back foot punch में लूज़ होगा। ओके हो गया, क्योंकि मैं खेल रहा हूँ नहीं शॉट लग रहा है, कैसे शॉट लगेगा, ये स्ट्रॉन्ग पकड़ूंगा, ये स्ट्रॉन्ग पकड़ूंगा तो ये शॉट ऊपर जा रहा है, इसका मतलब कि मुझे इसमें टॉप हैंड स्ट्रॉन्ग रखना है। तो बैक फुट पंच में आपका स्ट्रॉन्ग हैंड कौन सा है, टॉप हैंड स्ट्रॉन्ग होगा, और नीचे जो है बॉटम हैंड की ग्रिप थोड़ी सी मीडियम होगी, लूज नहीं होगी। लूज रखेंगे तो बिल्कुल हाथ में चला जाएगा, तो थोड़ा सा मीडियम टाइप की ग्रिप होनी चाहिए, ओके। इसमें भी चार फिंगर्स यूज होती हैं। फिर आगे आ जाओ front foot drive, all time famous. अब इसमें आपके ड्राइव जो है ना दोनों स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्ग ही होने चाहिए, लेकिन इसमें सेम होता है आपका तकरीबन, क्योंकि आप इसमें भी हल्का सा अगर आप ड्राइव खेलोगे तो आपको ड्राइव में भी थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन आपको जब शॉट खेलनी है तो ड्राइव में आपके दोनों जो है ना वो स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, दोनों स्ट्रॉन्ग होंगे। ये वाहिद ऐसा शॉट है जिसमें दोनों हाथ स्ट्रॉन्ग होंगे और दोनों सेम डायरेक्शन से और सेम फोर्स से लगने चाहिए, फिर जाके आपका फ्रंट फुट ड्राइव अच्छा लगेगा। अक्सर आपने देखा टाइमिंग से भी लगते हैं, यानी ये आया ड्राइव खेला, ये आपने बैक फुट से भी ये बैक पंच भी मारा है, बॉटम हैंड का और फ्रंट पंच भी मारा है, तो तगड़े होने चाहिए दोनों, ठीक हो गया। ये सेम है ड्राइव के लिए। ड्राइव क्यों अच्छे है आपके, जिसका कुछ भी नहीं लगता ना उसका ड्राइव लगता है, तो ड्राइव लगता है क्यों लगता है, क्योंकि इसमें दोनों आपकी फोर्स सही यूज़ होती है। ओके हो गया स्ट्रेट ड्राइव। अब इसमें भी स्ट्रॉन्ग आपका डोमिनेंट होगा टॉप हैंड, क्योंकि आपका ये हल्का लगेगा लेकिन ये स्ट्रॉन्ग लगेगा आपका ये वाला शॉट सामने, स्ट्रेट ड्राइव डोमिनेंट, चार पांच फिंगर। अच्छा ये थी ऑफ साइड की, ठीक हो गया, जिसमें खाली कट शॉट में आपका बॉटम हैंड स्ट्रॉन्ग रहता है, बाकी ये है कि फ्रंट फुट ड्राइव में थोड़ा सा इक्वल रहता है। लेकिन जैसे ही अब आप लेग साइड पे आते हैं ना, मिड विकेट सामने वाले शॉट स्ट्रेट ड्राइव, मैंने बताया drive is a different different thing, shot जो हवा वाले छक्के छक्के मारने हैं वो डिफरेंट है। अब उसमें क्या है कि आपका बॉटम हैंड स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। ये बॉटम हैंड जब आपने छक्कों की ट्राई करनी है ना, उसमें आपकी जो बॉटम ग्रिप है ना वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। मिड विकेट स्ट्रॉन्ग, लेकिन साथ ये देख लें मिड विकेट में स्ट्रॉन्ग ग्रिप है बॉटम हैंड की, ये डोमिनेंट हैंड होगा आपका, क्योंकि अब आप शॉट मारते हो रख के ये आपका छक्का लग रहा है, यानी कि आप सिंगल हैंड से भी ट्राई करो तो आपका ये शॉट तेज़ जाएगा। मैं जैसे कि इस तरह करोगे ना आपको पूरा जोर लगना पड़, लगाना पड़ेगा, तो इसका मतलब ईजी क्या है बॉटम हैंड, तो बॉटम हैंड थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो तो आपका ये मिड विकेट पूरा लगता है, ठीक हो गया। इसी तरह पुल शॉट, पुल शॉट भी ऐसा है कि इसमें जो आपकी बॉटम हैंड है ना वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, यानी आपने ये मारा, ठीक है, अब इसमें आपकी ये बॉटम हैंड स्ट्रॉन्ग होगा तो बॉल बाहर जाएगा, इससे बॉल जाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसी तरह पुल शॉट है, प्रेस मारा तो आपका ये वाला hand bottom hand strong use होगा। ओके हो गया।
फिर आ जाता है सिंगल लेने के लिए। सिंगल लेने के लिए आपका जो बॉटम हैंड है ये लूज़ होना चाहिए। अगर सर्कल के अंदर आप सिंगल ले रहे हैं, फील्डर थोड़े से पीछे हैं, तो अगर आप तेज़ शॉट मारोगे तो बॉल हाथ में जाएगा। उससे बचने के लिए तरीकाकार ये है कि लाओ ये बिल्कुल डेड बैट से ना, डेड बैट से सिंगल ले लो। क्या होगा, फील्डर ऊपर आएंगे, जब वो ऊपर आएंगे वो कहेगा यार ये तो सिंगल ले रहे हैं, तो फिर तुसी टपाओ उन्होंने। ओके, अंडरस्टैंड। तो सिंगल्स के लिए आप बिल्कुल डेड बैट से लाओ, डेड बैट रखो और सिंगल ले लो। और सिमिलरली डिफेंस में भी ये है कि जब आप डिफेंस करने जाते हो, एक डिफेंस होता है तेज़ डिफेंस, ठीक है, तगड़ा डिफेंस आप किसे कहते हैं, यानी वो होता है ओहो हो बल्ला पैर गया पैर से। अच्छा, डिफेंस में आपने क्या करना है, ला के ये सिंगल सिंगल रख दो, ये हल्का सा ये। इसे मैंने अगेन वही बात की थी, बॉटम हैंड का लूज़ होना इसलिए ज़रूरी है अगर आप सिंगल्स या कोई डायरेक्शन देना चाहते हो गैप की। अगर आप ये पूरा पाँच रखोगे ना तो इसकी, इससे आपको ज़्यादा, देखो ये मूवमेंट देख लो, अगर मैं पूरे पाँच पकड़ के रखे ये मेरी कलाई इतनी मुड़ सकती है, लेकिन अगर मैं थोड़ा सा लूज़ रखता हूँ तो मेरे पास ये सारा रोटेशन आई बैट की, बैट की रोटेशन चेक कर लो आप, अपने हिसाब से मैं इसको रोटेट कर सकता हूँ। इसलिए बॉटम हैंड कभी कभार आपको लूज़ रखना पड़ता है डायरेक्शन देने के लिए। अंडरस्टैंड है, थोड़ा टफ होगा तो समझ आना। तो डिफेंस के लिए स्ट्रॉन्ग ग्रिप और ये बॉटम हैंड की लूज ग्रिप। तो ये सारी वीडियो थी about how to grip a cricket bat. थोड़ी सी एनर्जी लो है क्योंकि रोज़े की वजह से, लेकिन इट्स ओके, टोटली फाइन। अगर आपको कोई चीज़ समझना है तो कमेंट्स में मुझे बताना। तो एट दी एंड ये कहूँगा कि टॉप हैंड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, बॉटम हैंड डिपेंड करता है डिफरेंट शॉट्स के ऊपर। ओके हो गया, ये थी आज की वीडियो मेरी तरफ से। तो इजाज़त चाहता हूँ, रमज़ान मुबारक, अच्छे अच्छे रोज़े रखो और नमाज वमाज़ पढ़ते रहो, मेरे लिए भी दुआ करना, सबके लिए दुआ करना। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़। और not from cricket with मुझे।